हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है। bihar SSC inter level 11000 से अधिक पद पर यह भर्ती हो रही है और लगातार विद्यार्थी बिहार के व्यस्त होते जा रहे हैं क्योंकि बिहार में ढेर सारी वैकेंसियां आ रही हैं। कोशिश यही है कि रेलवे की भी जल्द से जल्द वैकेंसी आए और आप सभी लोगों की तैयारी को चार चांद लगें और आप सभी लोग सिलेक्शन लें। इसी बीच आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं bihar SSC इंटर 100 नंबर की बात है, यानी कि 25 क्वेश्चन, 23 क्वेश्चन, 24 क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन आते हैं। जनरल साइंस और मैथ्स को मिलाकर पेपर बनता है और आप सभी लोगों के लिए 100 नंबर की बात है क्योंकि एक क्वेश्चन 4 नंबर का आपके bihar SSC में है। तो देखते हैं कि गणित का पेपर कैसा आता है, कैसे तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सॉल्व करने का आपको सही तरीका मैं समझाऊंगा, कैसे आप ऐसे प्रश्नों से डील करोगे ये समझाऊंगा। मैं चाहता हूं हर एक बिहार का विद्यार्थी कोने कोने में इस वीडियो को पहुंचा दे और अपने चैनल पर मैक्सिमम विद्यार्थियों को जोड़े, जिससे कि हम इस सेशन को बहुत बड़े लेवल पर ले जा सकें। आप सभी लोगों का स्वागत हमेशा की तरह सुबह की 11 बजे वाली क्लास में। आइएगा, चलिए शुरू करते हैं आज की चीजों को। आपके लिए एसएससी जीडी की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, मैं आपको ये कहता हूं कि दुनिया में कोई भी बैच इधर उधर पढ़ लीजिए, लेकिन जो सुकून यहां पढ़ने में है, मतलब मेरे बैचेस में है, वो नहीं मिलेगा। आप जाकर चेक कर सकते हैं। फ्री डेमो क्लासेस भी आपको दे रखी हैं और अगर आपको अच्छा लगे तो डेफिनेटली कंटिन्यू करिएगा क्लासेस, ठीक है। डेली रात को 8 बजे होता है bihar SSC जीडी के लिए। जो बच्चे एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं और बिहार से बिलोंग करते हैं, आपको ज्वाइन करना जरूरी है और जरूर करना चाहिए, लेकिन बिना परखे नहीं। आप परखिए, मेरी एप्लीकेशन पर जाइए, quick tricks by Sahil sir application पर, वहां आराम से उस बैच के डेमो को देखिए और फिर आराम से बैच लीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, ठीक है। आपके लिए अपना जीडी वाला बैच है और इसके नीचे एक खूबसूरत सा बैच और है। अगर आप रेलवे की तैयारी, एसएससी की तैयारी, bihar SSC के बेसिक्स की तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए फाउंडेशन बैच ऑलरेडी चल रहा है। You have to learn everything, आपको हर चीज सीखनी पड़ेगी, इस बैच से सीखनी पड़ेगी। अगर आप जीरो लेवल से सीखना चाहते हैं तो फाउंडेशन बैच में भी जुड़िए। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं, भरोसा दिलाता हूं कि आपके 100 नंबर मैं पूरे कर दूंगा, 100 आउट ऑफ 100 में लेकर दिलवाऊंगा आपको, ये मेरी गारंटी है। लेकिन अभी से पढ़ना शुरू करना पड़ेगा, अभी से ही पढ़ना शुरू करना पड़ेगा। हाँ। तो अगर आप फाउंडेशन ले रहे हो तो प्रैक्टिस बैच लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, बट फिर भी अपनी श्रद्धा होती है क्योंकि मैथ्स प्रैक्टिस ही मांगती है। जितना अच्छा करोगे तो प्रैक्टिस बैच ऑलरेडी मैं बहुत मिनिमम कॉस्ट के लेकर आता हूं, जिससे कि आप लोगों को मतलब अफोर्डेबल ही लगेगा वो हमेशा, ये बात ध्यान रखना। तो जो बच्चे मेरे साथ बेसिक कवर करना चाहते हैं दोस्तों, सच बोल रहा हूं, ये बैच ज्वाइन कर लो, फाउंडेशन अपना काम हो जाएगा, पूरा का पूरा काम हो जाएगा आपका। आप जाकर डेमो भी, इसका भी डेमो देख सकते हो, फ्री क्लासेस भी अवेलेबल है। अपनी एप्लीकेशन आपको मैंने बताई थी, quick tricks by Sahil sir है, ये आप डाउनलोड कर लीजिए बस, ठीक है। और quick tricks by Sahil sir her exam की प्रिपरेशन आपको करवाएगी। अभी मैंने रीजनिंग और जीके की क्लासेस भी शुरू करी हैं, करंट इवेंट की क्लासेस भी शुरू करी हैं, और भी नए नए और भी अच्छे टीचर्स आ रहे हैं जो आपको और भी सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे, इंग्लिश, कंप्यूटर, हिंदी, ये सब चीजें मैं कर रहा हूँ, ये बैकएंड पर कर रहा हूँ। आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बढ़िया तरीके से आगे लॉन्च भी करेंगे चीजों को, तो आपको मजा भी आएगा पढ़ने में, ठीक है। और आप कोई विद्यार्थी कंटेंट राइटर है, टाइप राइटर है या कोई भी है तो ज्वाइन करना चाहता है तो quick tricks by Sahil sir at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकता है अपना रिज्यूमे। मैं सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवाऊंगा और महारत हासिल करवाऊंगा हर विषय में आपको, तो जिससे भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आइएगा पहले प्रश्न से आते हैं। बीपीएससी टीचर की बीपीएससी टीचर के लिए भी क्लास लीजिए, मैं देख लेता हूं आरके, और आपसे यही कहूंगा आरके मुझे है ना आ, अपना व्हाट्सअप नंबर आपको पता ही होगा, eight double zero five six six three one zero one, इस नंबर पर पेपर भेज देना बीपीएससी टीचर का, है ना। बीपीएससी टीचर का पेपर भेज देना, मैं क्लास यहाँ लगा लूंगा, है ना। यूट्यूब पे मैं आपके लिए क्लास ले आऊंगा बीपीएससी टीचर की, ठीक है। चलिए अब आइए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए पहला प्रश्न, और आपका समय शुरू होता है अब, और टेस्ट का रिजल्ट मैंने टेलीग्राम पर डाल दिया है। अब देखिए क्वेश्चन कितना प्यारा है, और ये सब अच्छे क्वेश्चन आते हैं और हर तरह के क्वेश्चन आते हैं, उससे आपको लेवल का भी पता चल जाएगा। देखिए दो अंक हैं, दो संख्याएं हैं, ये बोला गया है दो अंकों x और y का एलसीएम और एचसीएफ दे रखा है, तो गुणनफल क्या होगा? भाई बहुत कॉमन चीजें हैं ना, क्योंकि आप जानते हैं कि पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, मैसे पे गुणा लेसे पे होता है। ये एक फॉर्मूला होता है जो बहुत काम का फॉर्मूला है। तो सर इसी का काम आ जाएगा क्या यहाँ पर? जी बिल्कुल, एलसीएम एचसीएफ का सबसे अच्छा फॉर्मूला है ये। तो यहाँ बोला गया है सर एलसीएम और एचसीएफ दे रखा है, एचसीएफ चार है और एलसीएम अड़तालीस है, तो उन दोनों संख्याएं x और y का गुणनफल ही आ जाएगा ये। तो x और y का गुणनफल कितना हो जाएगा, 192। क्या क्या रही बताओ, क्या रही? बढ़िया रही ना। चलिए अगला प्रश्न करवाते हैं, चलो देखते हैं कौन करता है आप में से। हर विद्यार्थी को शेयर भी करना है ना। अब अगला क्वेश्चन देखो ये आया हुआ है, ये इस तरह का पेपर का लेवल रहता है, आप कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो पहले तो ये चेक करो, फिर चीजें और भी आगे चलेंगी।
समय सीमा समाप्त हो गई। बोला गया है कि अगर दो भिन्न हैं उनके मैसेपे और लेसेपे के विषय में कौन सा कथन सत्य है। बोला गया है कि अगर मैसेपे की बात करोगे तो अंश का मैसेपे और हर का लेसेपे निकालना होता है। मेरे को तो पहला ही सत्य लग रहा है। और मैसेपे निकालना है तो अंश का मैसेपे हर का मैसेपे ये गलत है, लेसेपे निकालना है तो ये भी गलत है, और इनमें से कोई नहीं ये भी गलत है। तो केवल पहला ही ऑप्शन सही है, क्योंकि अगर आप एचसीएफ निकालते हो भिन्न का, तो भिन्न का एचसीएफ निकालने के लिए ऊपर एचसीएफ नीचे एलसीएम, भिन्न का एलसीएम निकालने के लिए ऊपर एलसीएम नीचे एचसीएफ, और तब जाके आपको आंसर देना पड़ता है और यही आपका सही उत्तर कहलाता है। और ए ऑप्शन के साथ आप चले जाएंगे और उम्मीद करता हूं कि आप सही भी कर रहे होंगे। उससे आपको अंदाज भी लग रहा होगा कि क्या लेवल आपका पेपर का बनता है, और इससे थोड़ा सा अच्छा लेवल मैं आपको करवाऊंगा, इससे थोड़ा सा अच्छा लेवल मैं आपको पढ़ाऊंगा रेगुलर बेसिस पे, और फाउंडेशन में भी इसी तरह से पढ़ा रहे हैं, जीरो लेवल से लेकर हाई लेवल तक। आइए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। लेसेपे मैसेपे का देखो कितना महत्व है इस, इस, इस पेपर में। तीन तीन क्वेश्चन तो अभी दिख ही गए आपको लगातार, देख लो आप। हाँ ये प्रीवियस ईयर है, मेरे को मोहम्मद आसाद ने ये पेपर भेजे हैं कि सर bihar ssc का ये पेपर है, एक बार आप देखिए क्या लेवल है, हमें भी संतुष्टि दीजिए। तो मैंने कहा चल देते हैं भैया संतुष्टि, और भी अगर आपके पास कोई चीजें हो तो वो मेरे को आप व्हाट्सअप कर सकते हो, है ना, मैं फिर आपको और, और भी करवा दूंगा और फिर मैं अपने हिसाब से करवाऊंगा। पहले मैं लेवल का जायजा आपके सामने ले रहा हूं, ये मैंने पेपर टाइप करने को दिया है, उसके बाद सीधा लेकर आ गया हूं। मैं भी तो देखूं क्या आता है लेवल। ये आपका लेवल है और इससे अच्छा ही आएगा क्योंकि ये काफी पुराना पेपर है और अभी और चीजें में काफी परिवर्तन तो आ चुका है, तो वो हम देख के चलेंगे आस, आसपास के एग्जाम्स को भी ध्यान में रखते हुए। ठीक है कि 48, 108 और 140 का मैसेप है क्या होगा। मैसेप ये होता है बड़ी से बड़ी संख्या जो तीनों में कॉमन हो, तो चार ही लग रही है क्योंकि इसके अलावा आठ होता तो मैं चेक करता। अब चार ही तीनों में कॉमन है, ये कैसे चेक होगा भैया? देखो 140 से चला जाएगा 35, यहां से चला गया और यहां से भी चला गया, तीनों में जा रहा है चार से विभाजित। ठीक है भैया, अगला बारह एक बारह का एक पावर वन बाई टू, बारह की पावर वन बाई टू। मैथ का पेड बैच पूनम मेरा चल रहा है, आपको ज्वाइन करना है बस। अब जब ज्वाइन कर लोगी आप तो बस पढ़ाई आपकी शुरू हो जाएगी अच्छी वाली, है ना। चलिए अब बारह का रूट टू, बारह की पावर वन बाई टू दे रखा है, वन बाई टू कुछ नहीं होता, ये रूट टू रूट बारह ये, और रूट बारह को क्या लिख सकते हैं आप, चार रूट तीन, मतलब चार गुणा तीन। अब चार को क्या लिख सकते हैं आप, दो बाहर आ जाएगा रूट तीन, तो रूट बारह दो रूट तीन। ये देखिए क्वेश्चन। तो अब इसको आप वर्गमूल का प्रश्न भी कह सकते हैं और सर्ड्स और इंडाइसिस का प्रश्न भी कह सकते हैं। अगला ये संख्या पर आधारित प्रश्न है, संख्या पर कैसे प्रश्न बनते हैं। एक अंक जिसके सात गुने से पंद्रह घटाने पर उस अंक के दुगने से दस अधिक प्राप्त होता है। एक अंक मैंने कोई x मान लिया, उसके सात गुने से पंद्रह घटाने पर उस अंक के दुगने से दस अधिक प्राप्त होता है। तो पांच एक्स बराबर आपका पच्चीस हो गया, x बराबर आपका पांच हो गया। तो वह संख्या कौन सी है? पांच है। वह संख्या कौन सी है? पांच है। समीकरण बनाना आ रहा है आपको, इक्वेशन बनाना आ रहा है कि एक अंक ले लिया, ले लिया, उसके सात गुना कर दिया, कर दिया, पंद्रह घटा दिया, घटा दिया, अंक अच्छा उसी अंक का डबल कर दो, दस जोड़ दो, बराबर होना चाहिए, हो जाएगा, बस आंसर आ जाएगा, एक्स निकल जाएगा। अगला करेंगे, आयु वाले प्रश्न भी आते हैं, देखें कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। फाउंडेशन बैच में टाइम एंड वर्क शुरू होगा चार पांच तारीख को, और अच्छा पूरा बढ़िया पढ़ा दिया है। फिर एडवांस भी शुरू होगा, लेकिन उससे पहले आपके time speed distance, pipe and system सब होगा, टाइम एंड वर्क और बोट एंड स्ट्रीम, फिर नंबर सिस्टम, अभी तो बहुत कुछ बाकी है, तो इसलिए आप आराम से ज्वाइन करो, आराम से पढ़ो, रेगुलर क्लास लो, एक टाइम बांध लो, नोटबुक खरीद लो और नोट्स बनाओ प्रॉपर, हो जाएगा कवर। ठीक है। आयु में बड़े राम और छोटे श्याम की आयु का अंतर दे रखा है। राम और श्याम का अंतर सोलह साल है। छह साल पहले राम श्याम से तीन गुना बड़ा था। अब आपको मैं पहले भी बोल चुका हूं कि अगर आपका अंतर दे रखा हो सोलह साल, तो छह साल पहले बात करो या पचास साल बाद, क्या अंतर बदलेगा क्या? अंतर कभी नहीं बदलता। राम श्याम से तीन गुना है, और अंतर कितना आ रहा है, दो अनुपात, जो कि किसके बराबर है, सोलह वर्ष के बराबर है, जो कि हमेशा सेम रहेगा। हमें पता है ये अनुपात जो है ये छह साल पहले का अनुपात है। आपको कैसे पता? अरे भाई हम प्रश्न भी तो पढ़ रहे हैं ना, ये जो अनुपात है ये छह साल पहले का है, तो दो अनुपात बराबर आठ, क्योंकि अंतर है एक रेशो बराबर आठ साल। यहां मैं कह सकता हूं राम चौबीस साल का है, श्याम आठ साल का है, वर्तमान आयु राम की कितनी हो जाएगी, छह साल जोड़ दो, तीस साल का राम हो जाएगा। क्योंकि ये जो अनुपात दे रखा था छह साल पहले का दे रखा था, वर्तमान में ले जाना है चीजों को, इसलिए छह साल मैंने जोड़ा, राम की आयु में जोड़ा। ये देखिए चीजें क्लियर हो रही हैं, हाँ या ना मैं जवाब दें आप लोग? अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है आपको पेपर लगाने में bihar ssc का? तकलीफ तो नहीं आएगी क्योंकि आप इतना पढ़ रहे हैं, ये आपको मैं बताना भी चाहता हूं। अच्छा, आप लोग ये मेरे से दोबारा भी पूछ सकते हैं कि सर सोलह के बराबर क्यों किया आपने, तो मैं हमेशा ये कहता हूं कि जो अंतर होता है, अंतर किसी भी दो व्यक्तियों की आयु के बीच का जो अंतर है वो हमेशा सेम रहता है, है ना, हमेशा सेम रहता है, अंतर चेंज नहीं होता है, ठीक है। वो अब छह साल पहले भी सेम ही था, तो बस वो बराबर करके काम चला लिया। अगला क्वेश्चन टाइम एंड वर्क से आपकी स्क्रीन पर आया है, जामा पहनाइए। लेवल थोड़ा सा अच्छा ही मैं पढ़ाऊंगा आपको, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा कि सर कवर हो जाएगा। पहले तो आप ये देख लीजिए कि क्या आता है पेपर में, आपसे कितना बन पा रहा है, आप बना पा रहे हो नहीं बना पा रहे हो, पहले ये आप खुद चेक करिए, खुद एवेल्युएट करिए, और फिर आपके लिए जो भी मैं चीजें करवाऊंगा, प्रैक्टिस, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, वो सब इसके तुलनात्मक और इससे अच्छे होंगे जो एग्जाम में आएंगे। और बेसिक के लिए ज्वाइन करिए फाउंडेशन। ए और बी एक कार्य को पूरा करने में चार दिन लगाता है सर, ए अकेले इस कार्य को बारह दिन में पूरा करता है। अब मैंने आपको पहले भी बोला हुआ है कि यहां पर आपका ये समय है, और एक ऐसा आप एलसीएम ले लो जिससे कि काम समझ में आ जाए कि भैया ये आपका काम हो गया। तो चार दिन में बारह काम है तो तीन आ गई, बारह दिन में बारह काम है तो यानी कि एक आ गई। तो किसी की क्षमता अगर एक ही एक है तो बी की अपने आप दो हो जाएगी, क्योंकि कुल तीन है। तो बी अकेले इस कार्य को कितने में करेगा, तो बारह आपका काम है और बी की क्षमता दो है, छह दिन में करेगा। सर ऐसा क्यों करते हैं हम लोग? भाई अभी समझा रहा हूं ना कि काम बराबर आपकी कार्य क्षमता गुणा समय होता है। तो अगर आप समय निकालना चाहते हो तो आपको काम में कार्य क्षमता का भाग दे देना है।
क्लियर है? अगला करके दिखाइए अगर कर पा रहे हैं तो। अब इसमें बोला गया है कि द लोएस्ट डिजिट, आपको न्यूनतम भिन्न बताना है, इनमें से कौन सा सबसे छोटा भिन्न है। सर टेस्ट, हाँ एक बच्चा कह रहा है सर टेस्ट में साइंस भी ऐड करो। हाँ भाई करते हैं भाई, तुम्हारा हुक्म सराखों पर, बस पढ़ाई पे ध्यान दो। मैं धीरे धीरे कर रहा हूँ जो भी चीजें मेरे से बन पड़ रही हैं, है ना। लेकिन हर चीज के लिए आपको समय भी लगेगा और अच्छी चीजें भी चाहता हूं मैं, ऐसे नहीं चाहता कि आज हो गई कल चली जाए, ऐसा नहीं। ऐसी चीज चाहता हूं कि कंसिस्टेंट पढ़ाई कर पाओ, क्योंकि आप शुरू से मुझे जानते हो, है ना, कि काम होगा तो ऐसा होगा कि कभी छूटेगा नहीं फिर काम, है ना। तो आप बिल्कुल सब्र करो और बढ़िया ऐप को डाउनलोड करके जुड़ जाओ। bihar SSC टीचर का लाएंगे आप मेरे को एक बार, बिहार टीचर का मेरे को बताना कि क्या है बीपीएस, हाँ एक बार बताना मेरे को, है ना। पांच बटे छह, सात बटे आठ, ग्यारह बटे बारह और तीन बटे दस। मैं आपको तरीके अनेक बता सकता हूं, चाहो तो आप बताओ सर अनेक। तो सबसे पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूं कि इनमें सबसे छोटा कौन, सबका अंतर एक आ रहा है, अंश और हर का अंतर अगर एक आ रहा हो तो जो सबसे छोटा, मतलब समान अंतर है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, एलसीएम भी मत लो, जो सबसे छोटा वो सबसे छोटा, यानी कि इन तीनों में सबसे छोटा कौन है, पांच बटे छह। तो इन दोनों को कंपेयर कराओगे तो कैसे हो जाएगा, ये पचास है और ये अठारह है, तो सबसे छोटू भाई साहब यही है, सबसे छोटा यही है तीन बटे दस, सबसे छोटा है। आइए अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखते हैं कौन कर पाता है। और देखो हर तरह का लेवल है, चैप्टर जो जो आ रहे हैं वो आपके पेपर में है। कई बच्चे कहते हैं सर सिलेबस में क्या क्या है, आपके सामने है भाई साहब, ये देख लो आप, सब होगा, प्रोबेबिलिटी आएगा तो प्रोबेबिलिटी होगा, ये समझ रहे हो, कुछ छूटेगा नहीं, चिंता ना करो तुम। तो बिहार जूनियर टीचर का मैथ क्लास बिल्कुल लगाते हैं, एक बार मैं कह रहा हूँ ना, मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight double zero five six six three one zero one, इस पर आप भेज दो मुझे, है ना। इस पर मेरे को जो पेपर है सिलेबस है एक बार भेज दो, फिर अपन उसका क्लास बना देंगे, कोर्स बना देंगे, कोई टेंशन नहीं है। तो उसमें bihar ssc का एक अलग कोर्स बन जाएगा, बिहार टीचर का अलग बन जाएगा, तो दोनों अपन ले लेंगे उसमें, है ना। और बेसिक से कवर करना है तो मैं अभी भी रिकमेंड करूंगा कि फाउंडेशन लो, फिर उसमें मैं प्रैक्टिस बैच ही बनाऊंगा, फिर सबसे कम प्राइस का होगा वो, मतलब जो आप अफोर्ड कर सकें, है ना। लेकिन पेपर उसमें से आ जाएगा, तो वो आप जैसी इच्छा होगी आपकी मेरे को बता दें। लेकिन अगर फिर भी बेसिक कवर करना है तो फाउंडेशन लेना, अभी बता दूंगा कैसे लेना है। अभी आप इस पर ध्यान दीजिए। आपसे क्या बोला जा रहा है भैया, बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य, बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य क्या होता है, एक्स पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो यहां से सीपी और एसपी का जो रेशो आ रहा है वो एक्स बटे बीस निकल कर आ रहा है।
और यहाँ हो रहा है सर पच्चीस परसेंट का लाभ, यानी कि चार से पांच, तो चार से पांच का लाभ हो रहा है, तो यहाँ चार सीपी है और पांच आपका एसपी है, तो x बराबर कितना हो रहा है सोलह। <clears throat> अगला करें, अभी सिंप्लीफिकेशन देखो कैसा है, तो इससे अच्छा ही आएगा लेवल तो, लेकिन फिर भी अंदाज लग जा रहा है हमें कि यार ये ये आते हैं, ये चैप्टर्स हैं, ये ऐसे आता है पेपर, बच्चे कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, वो फर्क पड़ता है, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में फर्क पड़ता है तैयारी के करते वक्त। देखिए ये पिचहत्तर सौ है, पच्चीस, पाँच से काटा पच्चीस बार, तो पचहत्तर सौ पच्चीस हो गया, बी ऑप्शन। नेक्स्ट, अब बोला गया सर चौथी संख्या क्या होगी इस क्रम में, है ना, फोर्थ सीक्वेंस क्या रहने वाला है। सीरीज आती है काफी आपके पूछी जाती है, अच्छा है, देखो क्या आता है आंसर। तो अब यहाँ पहचानना जरूरी है कि यार कैसे आप पहचानोगे, कैसे रिकॉग्नाइज करोगे कि नंबर कैसे निकाली जाएं। और जो बच्चा हमारे चैनल पर नया है वो सब्सक्राइब कर लो, लगातार आपको मेरे द्वारा मदद मिलती रहेगी bihar ssc के लिए, और उसी में से ही मैं पूरा आपका काम करवा दूंगा, ये प्रॉमिस है साहिल सर का। अब यहां हम बुद्धि लगाना शुरू करते हैं कि सर अगर चौथी संख्या निकालूं तो कैसे निकालूं, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैंने कहा ये दो है, इसको दो दूनी चार और एक पांच, पांच बटे चार लिख दिया, आठ तिया चौबीस और एक पच्चीस बटे आठ लिख दिया। ऐसा क्या हो रहा है यार यहाँ पर? आप एक चीज नोटिस कर रहे हो कि संख्याएं तो उड़ी उड़ी जा रही हैं, उड़ी उड़ी, अचानक से पच्चीस बन गया, यहां से चार से आठ बन गया, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये पांच से गुणा ऊपर हो रहा हो और दो से गुणा नीचे हो रहा हो? ऐसा है तो यहां भी ऐसा होना चाहिए। मैंने कहा हो तो रहा है, देखो यहां पांच से गुणा ऊपर हो गया और दो से गुणा नीचे हो गया, तो जैसे ही दो से गुणा नीचे हुआ तो मामला खराब है। और क्या भाई, अगर दो को अगर पांच बटे दो से गुणा कर रहे हो तो पांच ही रह जा रहा है, पॉइंट तो सही है।
हम्म तो फिर चौथी संख्या अंतर से हो रहा है क्या? देखो दो से पांच बटे दो तो बन रहा है। हम्म तो फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, दो अगर मेरे पास है और पांच बटे दो बनाना है तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि पांच बटे चार का गुणा कर दूं? आ, ये उचित सोचा सर। क्यों? क्योंकि जब आप पांच बटे चार से गुणा करोगे तभी तो पच्चीस बटे आठ बनेगा। हाँ, पहले क्या गड़बड़ कर दी थी, अभी तो ठीक आ रहा है आंसर। मेरे अकॉर्डिंग आंसर ये होना चाहिए कि पच्चीस बटे आठ में पांच बटे चार का गुणा एक सौ पच्चीस बटे बत्तीस, एक ही ऑप्शन। कैसा लगा? ये अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिकी टाइप है नहीं, पांच बटे चार से गुणा करना पड़ेगा। हम्म पहले भी सही कर रहे थे लेकिन हो सकता है कुछ हो गया। देखो अगला सीरीज भी क्वेश्चन है, ये भी सीरीज का ही क्वेश्चन है। थोड़ा मिक्सअप पेपर आता है, अलग अलग क्वेश्चंस नहीं आते, बहुत मिक्सचर आता है पेपर में। <clears throat> पकड़िए, आइए। अब यहां एक चीज नोटिस कर रहे हो कि सर यहां देखो पॉइंट फाइव हो रहा है माइनस, यहां पर हो रहा है सर माइनस का वन, यहां माइनस का वन पॉइंट फाइव, यहां माइनस का टू, यहां माइनस का टू पॉइंट फाइव, यहां माइनस का थ्री, यहां माइनस का थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा। 86 will be your right answer. Simple है, रिड्यूसिंग एक सीरीज बन रही है जो लगातार घटाने से ही पता चल पा रही है कि आपस में क्या रिलेशन इनके बीच में बन रहा है। नंबर सीरीज का प्रश्न है। अगला देखिएगा कैसे करेंगे, क्या है इस कॉन्सेप्ट में। अब मुझे थोड़ा सा इंटरेस्ट आने लगा, जब मैं क्वेश्चंस निकाल रहा था तब थोड़ा इंटरेस्ट बनने लग रहा था कि यार ये देखिए कि चेन्नई से पौंडीचेरी के बीच दस टैक्सी चलती हैं। अब ऐसे कितने तरीके हैं चेन्नई से पौंडीचेरी जाकर अलग टैक्सी द्वारा वापस आया जा सकता हो, ऐसे कितने तरीके हो सकते हैं। मैंने कहा भाई दस टैक्सी हैं, आप मान के चलिए आप जा रहे हो और आ रहे हो, जा रहे हो आ रहे हो, मैं कहता हूं दस टैक्सी से आप जा रहे हो, लेकिन जिससे आप जा रहे हो उससे वापस नहीं आ रहे हो, यानी कि रिपीटेशन अलाउड नहीं है। तो कोई भी नौ टैक्सी से वापस आ सकते हो, किसी भी एक टैक्सी से जाओ और किसी भी दूसरी टैक्सी से वापस आ जाओ, लेकिन वो नहीं होनी चाहिए जो इसमें है। तो अगर यहां दस तक दस तरह से आप टैक्सियां जा सकते हो तो केवल वहां नौ ही आपके पास ऑप्शन है। जैसे कि मैं टैक्सी के नाम लिख देता हूं A B C D E F G H I J, तीन दो पांच छह सात आठ नौ दस। तो अब मैं ये कह सकता हूं कि अगर मैं इन दस में से किसी भी टैक्सी के थ्रू जाऊं तो दस तरीके से जा सकता हूं। भाई मेरे पास कितने तरीके हैं? दस तरीके हैं जाने के, बोलिए हाँ या ना। लेकिन अगर मान लो मैं ए ए से गया तो कभी भी मैं यहां जाकर यहां कौन सी टैक्सी चुन पाऊंगा? ए मेरे लिए ऑप्शन खत्म हो चुका है, मैं मेरे पास केवल यहां आने के नौ ही तरीके बचेंगे। किसी भी एक टैक्सी से जाने चला जाता हूं तो, तो यहां आपके पास टोटल कितने हो जाएंगे? नब्बे तरीके होंगे आने जाने के टोटल, पौंडीचेरी आने जाने। सर कल टेस्ट में सेम क्वेश्चन था, अब बताओ। ये क्वालिटी हम शुरू से देते आ रहे हैं हमारे कंटेंट में, और हम हमेशा से यही काम करेंगे दोस्तों कि अगर आप पढ़ रहे हो ना तो आप bihar ssc ले लो या कोई भी एग्जाम ले लो, सारे एग्जाम निकलवा देंगे आपके। ये वादा वादा है और इसी वजह से बच्चा ट्रस्ट भी करता है। सही बात तो यही है। अगला प्रश्न आपके सामने है। नोट्स आप जब पढ़ते रहोगे ना उसी दौरान लिखने होंगे सचिन, है ना। फाउंडेशन बैच में आप जो से मैं थ्योरी पढ़ाता रहता हूँ वो आपको लिखनी है पूरी, बस वही सबसे अच्छा काम है, वही आपको फील देगा यार आप अच्छा पढ़ रहे हो। फिर क्वेश्चन की प्रैक्टिस जो मैं शीट देता हूँ उससे करनी है। आइए अब ये भी अच्छा क्वेश्चन है। अब ये आ, बोला गया है सर नौ अंक दिए हैं मेरे पास, एक से नौ तक मेरे पास अंक पटक दिए। अब छह अंकों का उपयोग करके कितनी संख्याएं बनाई जा सकती हैं? आपको लगेगा तो नंबर सिस्टम का, बट है नहीं ये, है ये परमुटेशन का क्वेश्चन, परमुटेशन का क्वेश्चन है, क्रमचय का। नाम इसको क्रमचय क्यों बोलते हैं? क्योंकि ऑलरेडी अरेंज्ड लेना है। तो क्या मैं कह सकता हूं नौ अंकों में से छह अंकों की संख्या मेरे को चुननी नहीं है, अरेंज चाहिए ऑलरेडी, छह अंकों की संख्या इतनी बनाई जा सकती है। तो क्या मैं डायरेक्टली आपको आंसर दे दूं नाइन पी सिक्स, या फिर मैं ये भी बोल सकता हूं नौ अंकों में से किन्हीं भी छह अंकों को चुनना है और छह फैक्टोरियल से वो अरेंज भी हो सकते हैं, तो वो यही बन गया।
क्योंकि अगर आप एन पी आर को सॉल्व करना नहीं जानते तो अभी सिखा रहा हूं, n factorial upon n minus r direct होता है, और अगर इसको आप देख रहे हो तो एन सी आर बराबर क्या होता है, n factorial n minus r factorial r factorial, और यहां पर आपके लिए आर फैक्टोरियल का गुणा आप कर दे रहे हो तो वो कट जाता है, वो बात वही बन गई, सेम बन गया। अब आप सॉल्व कर लीजिए, तो नाइन पी सिक्स में सॉल्व कर रहा हूँ, नाइन फैक्टोरियल और नौ में से छः गया तो तीन फैक्टोरियल, तो आंसर कितना आ जाएगा, नौ आठ सात छः पाँच चार, तीन फैक्टोरियल से खत्म हो जाएगा तीन, है ना। तो यहाँ हम कह सकते हैं क्या, नौ आठ बहत्तर, बहत्तर इंटू पाँच तीन सौ साठ, चौदह सौ चालीस और बयालीस और है तो जीरो भी आएगा और आठ भी आएगा, एक ही option, C option right answer हो जाएगा। ये क्वेश्चन सीख लो, गारंटी दे रहा हूं, यही क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन रिपीट हो जाएंगे, हो सकता है सेम यही आ जाए क्योंकि ज्यादा दिमाग लगवाएगा नहीं वो बच्चों से। अगला देखिए, अब ये भी देखो कितना अच्छा अच्छे से क्वेश्चन आते हैं, एलसीएम एचसीएफ खूब आता है, टाइम एंड वर्क आता है, प्रॉफिट एंड लॉस आ रहा है, नॉर्मल सिंप्लीफिकेशन आ रहा है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन आ रहा है, सीरीज आ रही है। इससे पता चल रहा है कि क्या सिलेबस है और क्या लेवल है। बारह खिलौने में से पांच कितने तरीके से चुन सकते हो, एक खिलौना हमेशा सम्मिलित किया जाए, एक अलग से एक खिलौना आए वो हमेशा सम्मिलित किया जाए। ऐसा अगर क्वेश्चन आ जाए तो क्या टिप्स रहेंगी आपके पास, हैं कुछ टिप्स? हाँ वो गलती से रह गया था इस बार यार, है ना। एक बच्चा कह रहा है सर एक क्लास परमुटेशन कॉम्बिनेशन का फुल थ्योरी क्लास अरेंज करवाइए सर यूट्यूब पे। हाँ, और उससे आपको सीखने को मिल जाएगा, है ना। एक क्लास में नहीं कुछ सीखा जाएगा भाई, एक क्लास में तो आप फॉर्मूला निकालना नहीं सीखोगे भाई साहब, है ना। हाँ, तो समय लगता है वो। ये भी अगर परमुटेशन कॉम्बिनेशन की बात करो तो कम से कम बारह बारह कम से कम बोल रहा हूँ बारह दिन का चैप्टर है। हाँ, परमुटेशन कॉम्बिनेशन है प्रोबेबिलिटी बारह दिन का चैप्टर है अगर हर कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाए तो। हाँ, अगर बेवकूफी बनाना है तो एक क्लास में बनाया जा सकता है, जो मेरे को आता नहीं है, है ना।
आइए अब मैं इस चीज को मैं बताता हूं कि बारह खिलौने हैं, पांच तरीके से चुनना है सर, पांच तरीके से चुन सकते हो। एक विशेष खिलौना हमेशा सम्मिलित किया जाए। अगर मैं कह दूं एक खिलौना तो फिक्स है, मतलब एक स्पेशल फिक्स है, तो एक्चुअलिटी तो यही है ना कि अब तो ग्यारह में से एक चुनने वाली बात रहेगी, ग्यारह में से चार चुन लो बस, इसको तो छेड़ो ही मत। डायरेक्ट मैं आंसर दे सकता हूं क्या, बताओ भाई? मैं आपसे कह रहा हूं कि एक तो ऑलरेडी फिक्स है, एक पर्टिकुलर टॉय ऑलवेज इंक्लूडेड रहेगा, तो मेरे पास जो चुनने की कंडीशन है कि कितने तरीके से चुना जा सकता है, तो एक तो चुनना ही नहीं है, यानी कि मेरे को केवल ग्यारह बचे, चार चुनने हैं बस, और ये सॉल्यूशन आंसर है मेरा। ग्यारह फैक्टोरियल, ग्यारह में से चार गया तो सात फैक्टोरियल गुणा चार फैक्टोरियल। अब सॉल्व करवाता हूं, ग्यारह दस नौ आठ सात, नौ आठ सात फैक्टोरियल पूरा कट जाएगा, कट गया। चार कितना होता है, चार तीन दो और एक, तो चार दूनी आठ खत्म, तीन तिया नौ खत्म, तीन सौ तीस तरीके हो गए, तीन सौ तीस तरीके ऐसे हो गए जहां ऐसा काम किया जा सकता है। ठीक है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है और इस क्वेश्चन को स्टार बना लो। आपके मतलब आप बिहार इंटर लेवल दो बहुत अच्छी बात है, आप अगर नॉलेज भी ले रहे हो तो तो दुगनी अच्छी बात है। नेक्स्ट करिएगा, अगर एक्स और वाई दो पासे फेंकते हैं, आप देखो ये आ गया पासे वाला आ गया, पासे वाला आ गया, देखिए अभी तो चार पांच क्वेश्चन तो इसी के आ गए। अब ये प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है क्योंकि संभावना बोली गई है, क्योंकि एक तो पहले से फिक्स है ना। अच्छा क्वेश्चन है। आ, अगर एक्स और वाई दो पासे फेंकते हैं, एक्स खेल की शुरुआत करता है तो उनके सबसे पहले नौ आने की संभावना का अनुपात बताओ। एक्स शुरुआत करता है, पासे फेंकते हैं ये लोग, नौ बटे आठ। उसके बाद नौ चांस हैं, उसके पास नौ आने की, अब नौ अगर उसके आ गया तो उसके नहीं आएगा, तो नौ अनुपात आठ। अच्छा है, डायरेक्ट है ये तो। नेक्स्ट, एक पेटी में नौ गेंदे हैं, दो लाल हैं, तीन नीली हैं और चार काली हैं। अब तीन गेंदें निकाली जाने की क्या संभावना है कि सारी अलग अलग रंग की होनी चाहिए, सारी गेंदें अलग अलग रंग की होनी चाहिए। हम इन चैप्टरों में बहुत अच्छी कमांड है अपनी पहले से ही, क्योंकि बैंकिंग में काफी आता थे, रेलवे में भी पूछे जाते हैं क्वेश्चंस, लेकिन इसमें तो ज्यादा ही है bihar ssc वाले में। देखो एक पेटी में नौ गेंदें हैं गुरु, दो लाल हैं, तीन ब्लू हैं, चार ब्लैक हैं। अब इनमें से तीन गेंदें निकालनी है, तीन निकाले जाने पर अब सब अलग अलग रंग की होनी चाहिए। तो मैं कह सकता हूं क्या कभी भी तीन गेंदें अगर आप निकालना चाह रहे हो और सारी की सारी अलग रंग की हो, तो यार ये बताओ यार लाल कैसे निकलेंगी तीन गेंदें, लाल निकल जाएंगी क्या? तो आप ऐसा कर लो, दो में से एक लाल निकाल लो, तीन में से एक ब्लू निकाल लो और चार में से एक ब्लैक निकाल लो। तीनों अलग अलग रंग की हो गई, एक एक निकाल ली तीनों में से, और टोटल क्या हो जाएगा नौ सी थ्री। बस सॉल्व कर लो, क्योंकि अलग अलग रंग की निकालनी है तो लाल भी एक, नीली भी एक और काली भी एक, ऐसी नहीं होनी चाहिए कि कोई एक ही निकल जाए, तीनों अलग अलग कलर की होनी चाहिए। एंड वाला कॉन्सेप्ट लगेगा, बीच में गुणा इसलिए तो आया कि लाल में से एक, नीली में से एक, काली में से एक, और टोटल संभावना क्या है नौ में से तीन गेंदें, और यहाँ भी तीन गेंदें आ रही हैं तो संभावना सही है। तो यहाँ देखो एन सी वन कितना होता है, एन ही होता है, तो दो तीन चार आ गया। नौ सी थ्री को सॉल्व करने का तरीका बता देता हूं आपको, नाइन फैक्टोरियल, नौ में से तीन गया तो छह फैक्टोरियल और तीन फैक्टोरियल, यही होता है एनसीआर। सर आपको कैसे पता भाई एनसीआर को सॉल्व करने का तरीका कहाँ बताया, ये बताया। तो नौ फैक्टोरियल, एन में से आर गया तो तीन फैक्टोरियल और छह फैक्टोरियल।
ठीक है, अब इसको करने लिखने का तरीका होता है नौ आठ सात छह खत्म पूरा का पूरा। अब तीन दूनी छह यहाँ हो गया, तो तीन तिया नौ और दो चौके आठ, बारह सत्ते चौरासी आंसर आ रहा है, मतलब नीचे आ रहा है चौरासी। सॉल्व करना जरा, तो सर जी बारह से काट दिया सात बार, तो आपकी प्रायिकता आ गई दो बटे सात। कैसे लग रहे हैं क्वेश्चंस प्लीज बताइए। बहुत अच्छा तरीका है ना, मच्छा मजा आ रहा है, मच्छा आ रहा है, मजा। <laughs> अगला करिए, अगला करिए। देखिए कितना सही क्वेश्चंस हैं सारे के सारे। नहीं अब अब लग रहा है ना लेवल, तो इसलिए पेपर का लेवल बन जाता है आसान टफ, यही बैलेंस कहते हैं पेपर को, कि कुछ ना कुछ आपको एफर्ट डालना पड़ेगा पढ़ने के लिए। फाउंडेशन में पहले अपन जैसे अभी टाइम एंड वर्क चालू होगा, बाकी सारे चैप्टर हो चुके हैं वो आप जाकर पढ़ें। Time and work, pipe and system, time speed distance, train और बोट पढ़ाकर, पर नंबर सिस्टम पढ़ाकर, परमुटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी भी पढ़ा देंगे उसी में, तो पूरा आपका लगभग कोर्स ही हो जाएगा। फिर एडवांस में शुरू कर देंगे, जो कि आपके में तो इतना वेटेज है नहीं, तो फाउंडेशन में पहले परमुटेशन और प्रोबेबिलिटी पढ़ा देंगे, कोई दिक्कत ही नहीं। एक आदमी हर एक तश्तरी में नौ मूंगफली रखता है। एक आदमी हर एक तश्तरी में नौ मूंगफली रखता है, पर दो तश्तरी खाली रह जाती हैं। ठीक है, वह दोबारा कोशिश करता है और इस बार हर एक तश्तरी में छह मूंगफली रखता है। अच्छा, अब उसके पास तीन मूंगफली बच जाती हैं। अच्छा क्वेश्चन है ये। हर आदमी ए, एक आदमी हर एक तश्तरी में नौ मूंगफली रखता है और दो तश्तरी खाली रह जाती हैं, मतलब अभी भी दो तश्तरी खाली रख रह रही हैं जब आप नौ मूंगफली रख रहे हो। ठीक है, दोबारा कोशिश करता है और इस बार हर एक तश्तरी में छह मूंगफली रखता है, अब मूंगफली बच जाती है। तो मैं ये कह सकता हूं क्या कि भैया कुछ मूंगफली होंगी, कुछ मूंगफली हैं और कुछ तश्तरी हैं, कुछ थाली हैं। कुछ तो मूंगफली होंगी, कुछ तश्तरी होंगी, ऐसा तो है ही ना, तभी तो ये सारा गड़बड़ हो रहा है, सारा झोल झाल हो रहा है। आइए, तो नौ मूंगफली रखता है सर एक तश्तरी में और दो तश्तरी खाली रह जाती हैं। अच्छा, तो अगर मैं मान लूं एक्स तश्तरी हैं एक्स तश्तरी है तो दो तश्तरी खाली रह गई, यानी कि इतनी ही तश्तरी यूज आई और उसमें नौ नौ मूंगफली रख दी, दो तश्तरी खाली रह गई अभी भी, यानी कि आपने एक्स तश्तरी पूरी नहीं भरी, यानी कि मूंगफली इतनी थी जिसमें हर किसी में नौ मूंगफली आ गई और केवल एक्स माइनस टू तश्तरी ही भर पाई। अब दोबारा कोशिश करने में क्या हो रहा है कि छह मूंगफली रखता है हर एक तश्तरी में, तो हर तश्तरी को यूज कर लिया, छह मूंगफली रख दी, अभी भी कितनी मूंगफली बच रही है, तीन मूंगफली बच जाती है, क्योंकि ये जो कंडीशन है ये मूंगफली के ऊपर ही है। नाइन एक्स माइनस का अठारह, छह एक्स प्लस का तीन, तीन एक्स बराबर इक्कीस, एक्स बराबर सात, तो आपकी तश्तरी कितनी है, सात। बन गई बात। अल्टीमेट क्वेश्चन है और रिपीटेबल क्वेश्चन है। आज यहां दिखा रहा हूं ना, कल को एसएससी में रिपीट हो सकता है, ये गारंटी है, रेलवे में रिपीट हो सकता है, क्योंकि लेवल है क्वेश्चन का, हल्का फुल्का नहीं है। आई बात समझ में? सर कैसे पता आ, करें कि क्रमचय हो लगेगा? हाँ, कभी भी अगर स्टूडेंट बोल रहा है, एक पूछ रहा है कि सर कैसे पता चलेगा क्रमचय लगेगा, कभी भी आपको चुनना हो ना, सेलेक्ट करना हो, तो हमेशा क्रमचय होता है। और कभी भी आपको निकालने हो कि कितने तरीके से व्यवस्थित किया जा सकता है, तो हमेशा परमुटेशन होता है। सिंपल लॉजिक है। अगला देखेंगे, अब यहां बोला क्या गया है, बैंक शब्द के अक्षर व्यवस्थित किए जा सकते हैं, इट्स कॉल्ड अरेंजमेंट, इसका मतलब परमुटेशन है, कॉम्बिनेशन नहीं है। देखिए, तो बैंक शब्द के अक्षर व्यवस्थित किए जा सकते हैं एक दो तीन चार फैक्टोरियल से, पता है ना, क्योंकि चार अलग अलग हैं तो चार फैक्टोरियल से अरेंज कर दीजिए, चार तिया बारह दूनी चौबीस, चौबीस तरीके हो जाएंगे बैंक शब्द के अक्षर को अरेंज करने के। अंडरस्टैंड my dear? अगला करेंगे, दो बालिग और दो बच्चों के लिए एक संग्रहालय है, म्यूजियम है, उसके टिकट की कीमत चौबीस रुपए है दोस्तों, चौबीस रुपए की टिकट है। यदि एक बच्चे का टिकट का मूल्य बालिग के टिकट के मूल्य का आधा हो तो बालिग के टिकट का मूल्य बता दो, चलो बता दो, आराम से करना, तसल्ली से प्रश्न को पढ़ना, तभी तो सीखने को मिलेगा। देखिए दो बच, दो बालिग हैं और दो बच्चे हैं, टोटल रुपया आ रहा है टिकट्स का ये, तो मैं ये कहना चाहता हूं दो एडल्ट्स हो गए और दो चाइल्ड चिल्ड्रन हो गए और टोटल आपका ट्वेंटी फोर रुपया हो गया। ठीक है, बोला जा रहा है सर एक बच्चे का की टिकट और एक अडल्ट की टिकट से आधा है, यानी कि अगर मैं बोल दूं इसका टू एक्स रुपया है तो इसका एक्स रुपया ही है। तो अडल्ट की टिकट का अगर एक्स टू एक्स रुपया है तो ये हो गया चार एक्स और ये हो गया टू एक्स, तो छह एक्स बराबर चौबीस, एक्स बराबर आ गया चार। तो बालिग के टिकट का मूल्य कितना है? वो टिकट का मूल्य का ही तो रेशो है। बालिग कौन है? एडल्ट। तो x बराबर चार है तो आपका तो दो एक्स है, यानी कि आठ रुपया हर बालिग की टिकट है, आठ रुपए की हर बालिग की टिकट है। भाई सेशन में मजा आ रहा है क्या? आप सभी लोग इस सेशन का आनंद उठा पा रहे हैं? और क्या मेरा ये डिसीजन सही है कि मैं यहां पर ये आपके लिए सेशन ले रहा हूं कि आप लोगों को बता रहा हूं कि क्या लेवल आता है, आप अपनी तैयारी कैसे अच्छी और कर सकते हैं, और आपको जितना आसान लगता है उतना आसान तो उस टाइम भी नहीं था जब ये लास्ट टाइम हुआ था। ये उदाहरण है आज के। हाँ ठीक है, मतलब इतना रद्दी भी नहीं है और इतना टॉप भी नहीं है, लेकिन परमुटेशन कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी और लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चनों ने इस पेपर में समा बांधा है। मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है, आपकी क्या राय है आप भी लिख सकते हैं। अगला करिएगा, अब आरोही क्रम में बताइए कि क्या होगा, इसको कैसे शॉर्टकट से सीखेंगे वो भी बताऊंगा। अब आइए जमा पहनाते हैं भैया। मैं आपको बोलता हूं भैया ये रूट टू है, मैं आपको बोलता हूं ये चार का रूट क्यूब है, मैं आपको बोलता हूं ये छह का रूट फोर है। कभी भी जिंदगी में याद रखना कि अगर यहां अगर रूट्स आ रहे हैं, यहां ये वर्गमूल ही कहलाएगा, तो आपको एक ऐसी संख्या मान लेनी है जो कि तीनों से कट जाए, तो बारह मान लिया। तो अब दो का भाग जब दोगे ना तो छह बार आ रहा है, तो जो अंदर वाले की पावर है वो दो की पावर छह, तीन का भाग दोगे तो चार बार, और चार का भाग दोगे तो तीन बार। अब आप देख लो आरोही क्रम क्या होता है। आरोही कौन थी? वो आशिकी टू में हीरोइन थी। पहले अच्छी सिंगर थी कि बेकार थी? बोले सर हल्की सिंगर थी। कैसे बन गई? अच्छी बन गई। तो छोटे से बड़ी बन गई, तो छोटे से बड़ी, तो दो की पावर छह यानी कि चौसठ, चार की पावर चार यानी कि दो सौ छप्पन, और छह की पावर तीन यानी कि दो सौ सोलह। तो आप अरेंजमेंट देखेंगे तो रूट टू, उसके बाद में सिक्स और फोर के पावर रूट के सबसे बड़ा। तो ये कौन सा ऑप्शन है सर? ए ऑप्शन ही आपका राइट आंसर है।
अगला करिए, नेक्स्ट। बी बराबर दे रखा है ये, ए बराबर, तो निम्न में से कौन सा सत्य है? सत्य तो भैया देखो यही है। तो, तो आप ये नोटिस कर रहे हैं कि माइनस से माइनस काटेंगे तो बी बराबर 25 आ गया सर, तो क्या ए बराबर, ए बराबर भी 25 आ जाएगा, क्योंकि माइनस का स्क्वायर करोगे तो ये भी 25 ही हो रहा है। तो इसका प्रूफ ये निकल कर आया कि a is equal to B है, ए बराबर है बी के। अगला करिए, सात का न्यूनतम गुणज बताइए जो चार शेष भाग छोड़ दे और जब 6, 9, 15, 18 से विभाजित किया जाए। ये अच्छा क्वेश्चन है, किसका है ये बताओ? एलसीएम है, एचसीएफ है, नॉर्मल है या कैसा है? चार का न्यूनतम मल्टीपल निकालना है जो चार शेषफल छोड़ दे अगर इनसे विभाजित किया जाए। यानी कि ये सर एलसीएम का क्वेश्चन है। सबसे पहले आप 6, 9, 15 और 18 का एक एलसीएम ले लो। मेरे को तो 90 नजर आ रहा है लेकिन पता नहीं गलत हो सही हो। तीन बार 9, 15 और 9 बार, तीन से काटा तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन पंचे पंद्रह, तीन तिया नौ, ये तीन हो गया और ये पाँच हो गया, तो पाँच तिया पंद्रह तिया पैंतालीस दूनी नब्बे, नब्बे का मल्टीपल के, और हमेशा स्थिति में चार शेषफल छोड़ दे, और संख्या क्या होनी चाहिए बताओ आप। लेकिन ध्यान रहे ये संख्या जो भी आप लोगे सात का गुणज होनी चाहिए।
तो ऑप्शन से भी आप चूज कर सकते हो। अगर के बराबर 94 हो रहा है पहला नहीं बनेगा, एक सौ चौरासी हो रहा है बन जाएगा क्या, सात दूनी चौदह नहीं बनेगा, दो सौ सत्तर दो सौ चौहत्तर बन जाएगा क्या, सात सात या इक्कीस नहीं बनेगा, और तीन सौ चौंसठ बन जाएगा, हाँ यस। तो चेक कर सकते हो आप, ऑप्शन भी से भी कर सकते हो, बुराई नहीं है, बट आपको ये ध्यान रखना है कि आता कैसे है, वरना मतलब नहीं है। तो ये आपके क्वेश्चंस थे जो आपके हैं, लगातार चल रहे हैं, क्लासेस भी चल रही हैं, रीजनिंग की तीन बजे चलती है, पाँच बजे जीके जीएस की चलती है, लेकिन जब छुट्टी रहती है तो नहीं चलती है, ठीक है। अब और भी चीज़ें हैं, जैसे करंट इवेंट की क्लास आज होगी, मेरी क्लास हो गई, तो मैं तो अवेलेबल रहता हूँ संडे को, क्योंकि भाई हमें तो बच्चों के लिए काम ही करना है, ठीक है दोस्तों। और लगातार आपकी चीज़ें और भी बेहतर करता जा रहा हूँ। एसएससी जीडी का मैंने एक प्रैक्टिस बैच चालू कर रखा है, जिस भी बच्चे को प्रैक्टिस करनी है वो एसएससी जीडी वाले बैच में जुड़ सकता है, हुंकार बैच उसका नाम है, और ये प्राइस इसकी इतनी है। अपनी एप्लीकेशन पर जाकर डेमो क्लास भी आप फ्री में देख सकते हैं, quick tricks by Sahil sir पर। अब आते हैं bihar ssc की तैयारी कैसे करेंगे, कौन कौन बच्चे वाकई में चाहते हैं कि एक अच्छी प्रिपरेशन आप कर लें। मैथ्स अच्छा आता है, सौ नंबर की बात है, सौ नंबर हल्के नहीं होते हैं। आप आपको अगर लग रहे हो तो आपके ऊपर ही छोड़ सकता हूं मैं इन चीजों को, बट अगर आप कवर कर, कवर करना चाहते हैं तो मैं आपको बार बार बोल रहा हूं कि एक ऐसा जुगाड़ है जो सारे पेपर में आपको नंबर अच्छे दिलवा देगा मैथ्स में। ये सारे पेपर, आप कोई भी पेपर की तैयारी करें, मतलब आप अगर इस, अगर पढ़ रहे हैं ना, तो आप bihar ssc के साथ साथ आप और भी जो एग्जाम दे रहे हैं टीचर वाला बिहार, वो सब निकल जाएगा। तो बस आपको ज्वाइन करना है, अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, यानी कि इसी चैनल के नाम से ऐप है, आपकी खुद की ऐप है, मैथ मैथ फाउंडेशन बैच जाकर लेकर पढ़ाई करना शुरू कर दो। एक बढ़िया नोटबुक लेना, मैं उन बच्चों को बता रहा हूं जो रिकमेंड करेंगे, मेरी बातों को सुनेंगे। हाँ, सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं, सिलेबस आप लोगों का कंप्लीट, लगभग पूरा कंप्लीट हो जा रहा है। अभी जो मेरे नेक्स्ट चैप्टर है टाइम एंड वर्क है, उससे पहले अर्थमेटिक पूरा डन है। आपका जो परमुटेशन प्रोबेबिलिटी है ये मैं पहले करवा दूंगा, अभी जब आप ज्वाइन करोगे तो मैं पहले करवाऊंगा आपके लिए, ठीक है। हाँ, तो मैं जब अपनी फाउंडेशन क्लास होगी मंडे को तो मैं पूछूंगा कि कौन कौन बच्चे हैं, तो उसी हिसाब से अपन उन चैप्टर्स को पहले ले लेंगे और अलग से क्लास लगा देंगे उनके लिए, मतलब एक्स्ट्रा क्लासेस भी उसमें ऐड हो जाएंगे आपके लिए, तो आपको डबल फायदा मिल जाएगा। और बाकी पूरा तो मिल ही रहा है, जितनी भी एग्जाम की तैयारी करो, और कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिस इतनी बढ़िया हो रही है, कॉन्सेप्ट इतने बढ़िया पढ़ाए जा रहे हैं कि आप लोगों को टेंशन ही नहीं है अगर आप मैथ कवर करना चाहते हैं। अब बस आपकी मर्जी है वो। Quick tricks by Sahil sir application पर जुड़िए, धीरे धीरे रीजनिंग, जीके सबकी क्लासेस शुरू होंगी, कंप्यूटर सबकी होंगी, और अच्छी ही टीचर लेकर आऊंगा, ऐसे टीचर लेकर आऊंगा जो आप लोगों को कम पैसे में क्वालिटी दे सके मेरी तरह से।
हाँ, मेरी तरह से और मेरे विश्वास के तर्ज पर ही लेकर आऊंगा, ये ध्यान रखना। तो लेकिन अभी आप जो मेरी मैथ्स की क्लासेस हैं आप उन्हें फॉलो करिए और इतने आप आनंद उठाइए। टेस्ट होते हैं, टेस्ट का होता है, कैरियर पर मेरा रेलवे स्पेशल चल ही रहा है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो eight double zero five six six three one zero one कोई दिक्कत है तो, और साथ के साथ पीडीएफ अगर आपके पास और भी हैं bihar ssc से रिलेटेड कुछ कंटेंट है तो आप जरूर भेज सकते हैं मेरे को, तो मैं एक बार और रिव्यू कर लूंगा आप लोगों के लिए। हाँ, और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी आता है, काफी आता है, और भी पेपर लेकर आऊंगा, चिंता ना करिए, ठीक है। चलिए, और maths by sahil sir ये टेलीग्राम चैनल है आप लोगों का, आप इसे ज्वाइन करें मेरे साथ में और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप। हाँ, bihar ssc पेड बैच कब से शुरू होगा? जल्दी शुरू हो जाएगा, उसमें मैं सारे सब्जेक्ट ही इंक्लूड करूंगा, और अगर पूरा गणित ही कवर करना है तो फाउंडेशन ज्वाइन करिए। ऑल द बेस्ट, ध्यान रखो अपना। और कैसा लगा सेशन ये बताओ कमेंट सेक्शन में, और आप क्या आगे क्या चाहते हैं वो भी बताओ, ठीक है। Okay, bye bye.